नमस्कार, स्वागत है छात्रों मेरे YouTube चैनल में, arvind tikle YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम देखेंगे हिंदी लोक भारती कक्षा 10वीं की पहली दूसरी इकाई की पहला काव्य बरषहिं जलद। इसके रचनाकार है गोस्वामी तुलसीदास जी और ये यह महाकाव्य का यह अंश है। तो यह रामचरितमानस इस महाकाव्य का यह एक छोटा सा अंश है। तो सबसे पहले बच्चों, आप अगर मेरे इस चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करने को मत भूलिए, ठीक है। तो बच्चों देखते हैं बरषहिं जलद। बच्चों, यहाँ पर हम बरषहिं जलद इस काव्यखंड का काव्यखंड का सरल अर्थ और भावार्थ यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर चौपाई और दोहो का अर्थ और भावार्थ यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे कि चौपाई का मतलब क्या होता है तथा दोहा यानी उसे क्या कहा जाता है, इसका पहले हम वर्णन यहाँ पर करते हैं। पहले हम चौपाई का अर्थ देखते हैं। चौपाई का मतलब क्या होता है। चौपाई मात्रिक सम छंद का एक भेद है। प्राकृत तथा अपभ्रंश के सोलह मात्रों के वर्णनात्मक छंदों के आधार पर विकसित हिंदी का सर्वप्रिय और अपना छंद है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में चौपाई छंद का बहुत ही बहुत ही अच्छा निर्वाह किया है। चौपाई में चार चरण होते हैं। प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती है तथा अंत में गुरु होता है। इसके बाद बच्चों हम दोहा यानी इसका मतलब क्या है ये देखते हैं। तो दोहा यह अर्धसम मात्रिक छंद है। यह दो पंक्ति का होता है। इसमें चार चरण माने जाते हैं। इसके विषम चरणों प्रथम तथा तृतीय में तेरह तेरह मात्राएं होती है और सम चरणों द्वितीय तथा चतुर्थ में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती है। विषम चरणों के आदि में प्रायतः जगन टालते हैं, लेकिन इसकी आवश्यकता नहीं है। बड़ा हुआ तो पंक्ति का आरंभ ज गण से ही होता है। सम चरणों के अंत में एक गुरु और एक लघु मात्रा का होना आवश्यक होता है, अर्थात अंत में लघु होता ही है। तो बच्चों, अब देखते हैं हम बरषहिं जलद के रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी का परिचय। इनका जन्म 1511 में राजापुर, जिला बांदा, उत्तर प्रदेश में हुआ है तथा इनकी मृत्यु 1623 में वाराणसी, उत्तर प्रदेश में इनकी मृत्यु हुई। गोस्वामी तुलसीदास जी हिंदी साहित्य के महान कवि थे। वे संस्कृत के विद्वान, प्रसिद्ध संत और चिंतक थे। उन्होंने जनभाषा अवधी में रचनाएं लिखी है।
आज से 500 वर्ष पूर्व जब प्रकाशन, दूरदर्शन, रेडियो जैसी सुविधा नहीं थी सुविधा नहीं थी, ऐसे दौर में उनका ग्रंथ रामचरितमानस जन जन को कंठस्थ था। उस उनके द्वारा अवधी भाषा में रचित महाकाव्य रामचरित को विश्व के लोकप्रिय प्रथम सौ महाकाव्य में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त हुआ है। प्रस्तुत काव्य खंड इसी ग्रंथ से लिया गया है। चौपाई और दोहे जैसे लोकप्रिय छंदों में प्रस्तुत इस महाकाव्य अंश में गोस्वामी तुलसीदास जी ने बरसात के दिनों का बहुत सुंदर वर्णन किया है। इस प्रस्तुत महाकाव्य के अंश में कवि गोस्वामी तुलसीदास जी ने चौपाई के पहले विभाग में सीता हरण के पश्चात भगवान श्री राम के मन में होने वाली व्याकुलता का बहुत ही सुंदर एवं मार्मिक वर्णन किया है। दूसरे विभाग में परोपकारी मनुष्य के बारे में बताया है। इसके अतिरिक्त पहले दोहे में कवि ने पाखंडी मनुष्य और दूसरे दोहे में कुपुत्र के बारे में बताया है। तो देखते हैं बच्चों, सरल अर्थ और भावार्थ। बच्चों, यहाँ पर पहली चौपाई देखते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिनी दमक रही मन घन माही, खल के प्रीति जथा थिर नाही। बरसहि जलद भूमि निहराए, जथा न वही बुध विद्या पाए। बूंद अघात सही गिरि कैसे, खल के बचन संत सहे जैसे। क्षुद्र नदी भरी चली तोराई, जस थोरहु धन खल इतराही। भूमि परत भा ढाबर पानी, जनु जीवही माया लपटानी। समिटि समिटि जल भरहि तलावा, जिमि सद्गुण जिमि सद्गुण सज्जन पहि आवा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई। तो बच्चों, यहाँ पर इस चौपाई का हम पहले सरल अर्थ देखते हैं और उसके बाद भावार्थ देखते हैं।
देखते हैं सरल अर्थ। रावण जब सीता जी का हरण कर लेते हैं, तब श्री राम और लक्ष्मण जी सीता जी के खोज करने जाते हैं। उसी वक्त बरसात बरसात का समय हो जाता है। तब श्री राम अपने छोटे भाई से कहते हैं कि हे भाई लक्ष्मण, देखो आसमान में बादल बड़े गर्व से घुमट घुमट कर भयंकर गर्जना कर रहे, किंतु प्रिया यानी सीता जी के बिना मेरा मन बहुत डर रहा है। बादलों में बिजली रह रह कर चमक रही है, वह ठहरती भी नहीं है। जैसे दुष्ट व्यक्ति का प्रेम भी स्थिर नहीं रहता। अधिक वर्षा के कारण छोटी छोटी नदियाँ भर जाती है, इसलिए वह अपने किनारों को तोड़ते हुए आगे बहते चली जा रही है। जैसे कोई दुष्ट व्यक्ति थोड़ा सा धन पाकर जब धनी बन जाता है तो वह इतराने लगता है, अर्थात अभिमानी हो जाता है और अपनी मर्यादाओं को त्याग कर देता है। जब बरसात का शुद्ध पानी धरती पर किसी जब बरसात का शुद्ध पानी धरती पर किसी मलिन स्थल पर गिरता है, तब वह इस प्रकार गंदा हो जाता है जैसे कोई शुद्ध या पवित्र जीव माया के फंदे में पड़ते ही मलिन हो जाते हैं, अर्थात दौलत के लालच में पड़कर गंदगी को धारण कर लेते हैं। अब बच्चे देखते हैं इसका भावार्थ।
बच्चों, पहले चौपाई का भावार्थ देखते। आसमान में छाए हुए बादल धरती के पास आकर ऐसे बरस रहे हैं जैसे कोई विद्वान व्यक्ति विद्या का ज्ञान प्राप्त करते ही नम्र होकर झुक जाते। आसमान में से बरसात की बूंदें जब पहाड़ पर गिरती है तब वह पहाड़ बूंदों के आघात से ऐसे सहता है जैसे कोई संत दुष्टों की बुरी बातों को सह लेते हैं। बरसात के दिनों में धरती पर गिरा बरसात का पानी इकट्ठा होकर तालाबों में उसी तरह भर भरा रहता है जैसे सद्गुण एक एक कर अपने आप सज्जन व्यक्ति के पास चले जाते हैं। नदियों का पानी समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है जैसे कोई व्यक्ति ईश्वर को पाकर स्थिर हो जाता है, अर्थात जीवन मरण के बंधन से मुक्त हो जाता है। तो बच्चों, इस प्रकार इस पहले चौपाई का सरल अर्थ और भावार्थ यहाँ पर हमने देखा। अब दोहे का सरल अर्थ यहाँ पर हम देखते हैं। यहाँ पर दोहा है, हरित भूमि तृण संकुल समझू पर ही नहीं पंथ, जिमि पाखंड भी बात ते लुप्त हो ही सदग्रंथ। तो बच्चों, इसका भावार्थ है, बरसात के दिनों में धरती घास से परिपूर्ण होकर हरी भरी बन जाती है और इस हरी भरी घास के कारण रास्ते भी नहीं दिखाई देते हैं। यह रास्ते भी उसी तरह समझ में नहीं आते हैं जैसे किसी ढोंगी व्यक्ति के पाखंड भरे विचार के प्रचार से अच्छे ग्रंथ गायब हो जाते हैं। तो बच्चों, इस तरह से इस पहली चौपाई चौपाई और पहले दोहे का भावार्थ और सरल अर्थ यहाँ पर हमने देखा। अब आगे की चौपाई का अर्थ देखते
यहाँ पर चौपाई है, दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़हि जनु बटु समुदाय, नवपल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। अर्क जवास पात बिनु भयु, जस सुराज खल उद्यम गयकु। खोजत कतहु मिलहि नहीं धूरी, करहि क्रोध जिमि धर्महि दूरी। शशि संपन्न सोह मही कैसी, उपकारी के संपत्ति जैसी। निशितमघन खद्योत बिराजा, जनु दंभ न कर मिला समाजा। कृषि निरावही चतुर किसाना, जिमि बुध तबहि मोहमद माना। देखियत चक्रबाक खग नाही, कलिहि पाई जिमि धर्म पराही। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जहत रहे पथिक थनि ताना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। तो बच्चों, इस चौपाई का हम यहाँ पर सरल अर्थ और भावार्थ आगे देखते हैं।
इस चौपाई में गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि बरसात के दिनों में चारों दिशाओं में मेंढक की ध्वनियाँ सुनाई देती है।
उस वक्त यह मेंढकों की ध्वनि सुहावनी लगती है। इस ध्वनि को सुनने के बाद ऐसा लगता है जैसे विद्यार्थियों का समूह वेदों का पठन कर रहे हो। बरसात के दिनों में अनेक वृक्षों में नए पत्ते आ जाते हैं, जिससे वे वृक्ष ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो जाते हैं जैसे किसी साधक का मन विवेक अर्थात ज्ञान प्राप्त करने पर प्रसन्न हो जाता है। तुलसीदास जी कहते हैं कि बरसात के दिनों में चारों ओर हरी भरी फसल आने से धरती ऐसी शोभायमान लग रही है जैसे कि उपकारी व्यक्ति की संपत्ति सुशोभित होती है। रात के घने अंधेरे में चारों ओर जुगनू दिखाई देते हैं। उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे समाज में घमंडियों का दल इकट्ठा हो गया है। यह पृथ्वी बहुत ही बहुत से जीव जंतु से भरी पड़ी है, इससे पृथ्वी सुशोभित हो गई है। वह ऐसी लग रही है जैसे अच्छे राजा के राज्य में प्रजा का विकास हो गया हो। राहगीर यहाँ वहाँ चलते चलते थक जाते हैं और विश्राम करने के लिए ठहरते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे मनुष्य ज्ञान प्राप्त कर उसके इंद्रिय शिथिल होती जाती है और वह विषय की ओर जाना छोड़ देता है। बच्चों, इस चौपाई के सरल अर्थ के बाद हम भावार्थ देखते हैं। बरसात के दिनों में मदार और जवासा इन पौधों के पत्ते गिर जाते हैं। इन पौधों को देखकर ऐसा लगता है कि अच्छे शासक के राज्य में दुष्टों का कारोबार नष्ट हो गया है। बरसात के मौसम में धूल को कितने भी खोज ले, परंतु फिर भी धूल दिखाई नहीं देती। उस वक्त ऐसा लगता है कि जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध में मनुष्य अज्ञानी बन जाता है और अपने अच्छाई को भूल जाता है। चतुर किसान ने अपने खेत में जो फसल लगाई है उसमें घास फूस निकाल कर फेंक रहा है, तब यह देखकर ऐसा लग रहा है कि जैसे ज्ञानी लोग मोह माया का त्याग कर रहे हैं। बहुत बरसात के कारण चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं। ऐसा लगता है कि इस कलयुग में अच्छाई नष्ट हो गई है। यह पृथ्वी बहुत से सजीव जीव जंतु से भरी पड़ी है, इससे पृथ्वी सुशोभित हो गई है। वह ऐसी लग रही है जैसे अच्छे राजा के राज्य में प्रजा का विकास हो गया है। राहगीर यहाँ वहाँ चलते चलते थक जाते हैं और विश्राम करने के लिए ठहरते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे मनुष्य ज्ञान प्राप्त करके उसके इंद्रिय शिथिल होती जाती है और वह विषय की ओर जाना छोड़ देता है। बच्चों, इसके बाद का दुआ है। कबहु प्रबल बह मारुत जह तह मेघ बिलाही, जिमि कपुत के उपजे कुल सद्धर्म नसाही। कबहु दिवस मह निबिड़ तम कबहु क प्रकट पतंग, बिनसही उपजै ज्ञान जिमि पाई कुसंग सुसंग। तो इसका हम भावार्थ देखते हैं बच्चों।
कभी-कभी यह होता है कि हवा बहुत तेज गति से बहने लगती है, इस वजह से बादल यहाँ वहाँ गायब हो जाते। उस वक्त यह दृश्य ऐसा लगता है कि जैसे किसी परिवार में कुपुत्र अर्थात बुरे पुत्र के जन्म होने से खानदान का धर्म अर्थात अच्छा आचरण नष्ट हो जाता है। कभी-कभी यह होता है कि बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूरज दिखाई देता है। तब ऐसा लगता है कि बुरी संगति पाकर ज्ञान नष्ट होता जा रहा है और अच्छी संगति पाकर ज्ञान उत्पन्न होता जा रहा है। इस प्रकार बच्चों यहाँ पर हमने चौपाई और दोहों का सरल अर्थ और भावार्थ यहाँ पर हमने देखा है।
तो बच्चों, इस तरह से हमने यहाँ पर रामचरितमानस के इस खंड काव्य का यहाँ पर सरल अर्थ और भावार्थ हमने यहाँ पर देखा है। बच्चों, बरषहिं जलद इस खंड काव्य के रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी ने अवधी भाषा में यह खंड काव्य लिखा हुआ है। अगर आपको बच्चों यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा नए नए वीडियो पाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा लाइक और शेयर करने के लिए मत भूलिए। मेरी यूट्यूब चैनल के लिंक नीचे दी गई है तथा नए नए वीडियो प्राप्त करने के लिए arvind tikle इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद छात्रों, आपका यह वीडियो कैसा लगा यह मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज दीजिए। धन्यवाद।